नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज इस YouTube channel के माध्यम से 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए हैं, जिसमें आपको ऑल इंडिया जीके एमसीक्यू होने वाला है। सभी की किताबों के निचोड़ कर लाया गया है। साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी के क्वेश्चंस इसमें होने वाले हैं। इसमें आपको सभी एग्जामों के लिए यह वीडियो कारगर होंगे और इसमें इतने अच्छे अच्छे लेवल के, हाई लेवल के, टॉप लेवल के क्वेश्चंस डाले गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन से।
पहला क्वेश्चन है, अदरक तना है या जड़ नहीं है? क्योंकि अदरक तना है, जड़ नहीं है, क्योंकि इसका कारण होता है इसमें नोड और एन एंटी नोड होते हैं, इसमें नोड और एंटी नोड होते हैं। अगला क्वेश्चन है, माइकोराइजा एक सहजीवी संबंध है, तो ये संबंध है कवक और पौधे के मध्य। अगला क्वेश्चन है, फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु है, तो जीवाणु है सहजीवी। अगला क्वेश्चन है, मटर पौधा है, तो मटर पौधा शाक का है। अगला क्वेश्चन है, लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है, तो ये प्राप्त होता है फूलों की कली से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी सही नहीं है, तो सही नहीं है केसर बीज, ये सही नहीं है। अदरक राइजोम सही है, अफीम, अफीम की टूडी भी सही है और सन तना भी सही है। अगला क्वेश्चन है, केसर होता है सूखा मिश्रण, ये मिश्रण होता है फूल के बीज बनाने वाले भागों का। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए पौधे और उसके खाद्य भाग के युग्मों में से कौन से सुमेलित नहीं है, यानी सही नहीं है, तो आलू मूल यह सही नहीं है। बाकी यहाँ पे अदरक प्रकंद सही है, प्याज मांसल पर्ण सही है और नारियल भ्रूणपोष सही है। अगला क्वेश्चन है, लहसुन की अभिलक्षणिक गंध का कारण है, तो इसका कारण होता है सल्फर यौगिक। अगला क्वेश्चन है, प्याजों के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं, तो ये निष्कासित करते हैं सल्फे सल्फेनिक अम्ल को। अगला क्वेश्चन है, जीवाणु चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, तो वो अंग है पुष्प। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी औषधि फसल है, तो वो औषधि फसल है घृत कुमारी। अगला क्वेश्चन है, कुनैन जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है वह प्राप्त होती है, तो वह प्राप्त होती है आवृतबीजी पादप से। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कासन किया जाता है, तो निष्कासन किया जाता है सिनकोना की छाल से। अगला क्वेश्चन है, कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है सिनकोना पादप के किस भाग से आती है, तो ये आती है छाल से।
अगला क्वेश्चन है, शहतूत का फल है तो शहतूत का फल सोरोसिस है। अगला क्वेश्चन है, निम्न रेशों में से कौन से पौधे के तने के उत्पाद नहीं है? तो ये उत्पाद नहीं है, वो है कपास। अगला क्वेश्चन है, लेग हीमोग्लोबिन पाई जाती है तो ये पाई जाती है लेग्यूम मूल ग्रंथियों में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित धान्य है जो प्राकृतिक में नहीं पाया जाता? तो ये नहीं पाया जाता ट्रिटिकेल। अगला क्वेश्चन है, स्पंजी टिश्यू स्पंजी ऊतक एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके कारण आम की जिस प्रजाति का निर्यात को प्रभावित हो रहा है वह तो वह है अल्फांसो। अगला क्वेश्चन है, ब्राह्मण समाज रामकृष्ण मिशन, ब्राह्मण समाज रामकृष्ण मिशन, यहाँ ब्राह्मण समाज रामकृष्ण मिशन और समाज में क्या समानता थी? तो ये समानता थी ब्राह्मण समाज और आर्य समाज में क्या समानता थी? तो ये समानता थी तीनों ही राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन कथन सही नहीं है? तो सही नहीं होगा कि महात्मा गांधी का जन्म गांधीनगर में हुआ था, ये सही नहीं है। बाकी डॉक्टर एनी बेसेंट थियोसोफिकल थियोसोफिस्ट थी, ये सही है। और थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय मद्रास में है, ये भी सही है। और स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की, यह भी सही है। अगला क्वेश्चन है 1924 का बंगाल तारकेश्वर आंदोलन निम्नलिखित निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो ये विरुद्ध था मंदिरों में भ्रष्टाचार के। अगला क्वेश्चन है, होली प्रसिद्ध संबंधित थी, तो ये संबंधित थी बंधुआ मजदूरों से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नेताओं में किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की? तो वो की थी विनायक दामोदर सावरकर ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की? तो वो मांग की दी पूना सार्वजनिक सभा ने। अगला क्वेश्चन है, भारत संघ का संस्थापक कौन थे? तो वो थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक था? तो वो संस्थापक था एस एन बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी, तो वो संस्था थी इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो वो थे राजा राम मोहन राय। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में उनके संगठन के आधार पर क्रमवार सजाएँ, तो उसके संगठन के आधार पर क्रमवार हो जाएगा बॉम्बे एसोसिएशन, उसके बाद इंडियन लीग, उसके बाद हो जाएगा इंडियन एसोसिएशन, उसके बाद मद्रास महाजन सभा। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे राधा राधाकांत देव।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी तो वो की थी एवो ह्यूम ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो वो की थी डब्ल्यू सी बनर्जी ने। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ पचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष था तो वो अध्यक्ष था डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन था? तो वो था एवो ह्यूम। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो वह था लॉर्ड डफरिन। अगला क्वेश्चन है, निम्न गवर्नर जनरलों में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने का, करने वाली कहकर उपहास किया था? तो ये किया था लॉर्ड डफरिन। अगला क्वेश्चन है, शैतान का golf course Davis golf course का नाम से प्रसिद्ध मृत्यु की घाटी डेथ वैली स्थित है, तो ये स्थित है यूएसए में। अगला क्वेश्चन है, मृतक घाटी जानी जाती है इसकी अत्यधिक उष्णता के लिए। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका की डेथ वैली अवस्थित है, तो ये अवस्थित है कैलिफोर्निया राज्य में। अगला क्वेश्चन है, पंजशीर घाटी अवस्थित है, तो ये अवस्थित है अफगानिस्तान में। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है, तो ये अवस्थित है कैलिफोर्निया में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति फास्ट कष्ट प्रदेश में पाई जाती है? कौन सी स्थलाकृति कष्ट प्रदेश में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है सिंक होल। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो वह सहारा मरुस्थल। अगला क्वेश्चन है, इसमें विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो वह है सहारा। अगला क्वेश्चन, संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है, तो वह है थार। थार संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो वह है थार मरुस्थल। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। आपको क्वेश्चंस कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।